मैंने कभी नहीं सोचा था कि मैं अपना YouTube channel स्टार्ट करूँगी या मैं कभी फ़ेसबुक पे अपने वीडियोज़ डालूँगी, क्योंकि मुझे ये बड़ा बकवास सा काम लगता था। मुझे लगता था यार क्यों ही डालूँ मैं अपने बारे में, क्यों बताऊँ किसी को, कोई क्या करेगा जान के मेरे बारे में, कौन मुझे सुनना चाहेगा, ये बहुत ही नॉर्मल सी चीज़ है। लेकिन मुझे ये नहीं पता था कि ये चीज़ मेरे लाइफ में इतना ज़्यादा बड़ा रोल प्ले करने वाला है। मेरे हस्बैंड ने मुझे स्टार्टिंग में ही बोला था, जब मेरी शादी को आज 5 साल हो गए, उन्होंने मुझे स्टार्टिंग में ही बोला था कि छवि तू अपना YouTube channel स्टार्ट करो, बट मैंने ऐसा नहीं किया था, मैंने उनकी बात नहीं मानी थी। मुझे लगा था यार कि कौन मुझे देखना पसंद करेगा, लेकिन आज वो टाइम है कि जब मैंने ये चीज़ें की हैं और मुझे लिटरली आप लोगों से इतना ज़्यादा प्यार अपनापन मिला है कि अब मेरे दिमाग में परमानेंट बस यही सारी चीज़ें चलती रहती हैं कि मैं क्या ऐसा पोस्ट करूँ, क्या ऐसा शूट करूँ कि जिससे मैं आप लोगों से रिलेट कर पाऊँ। तो मैं कोशिश तो पूरी करती हूँ, सपोर्ट भी आप लोग मुझे बहुत हद तक करते हैं, लेकिन टाइम लगता है हर चीज़ को। आज मुझे 1.5 साल हो गए हैं यूट्यूब और फेसबुक पे भी अपलोड करते हुए वीडियोस। हाँ, मैं ये नहीं कह रही हूँ कि मैं बहुत बड़े मुकाम पे पहुँच गई हूँ, ऐसा बिल्कुल नहीं है। लेकिन हाँ, ये है कि मुझे इस बात की बहुत सैटिस्फैक्शन है कि मैं एटलीस्ट मेहनत कर रही हूँ, मैं किसी चीज़ को पाने के लिए कोशिश कर रही हूँ। मैं ऐसा नहीं है कि हाँ, बहुत सारी चीज़ें आपके पास रखी हुई हैं बस आपको मिल जाएँगी, ऐसा नहीं होता है यार। सब कुछ अचीव करने के लिए लाइफ में आपको मेहनत करनी पड़ती है, बहुत सारे सेक्रीफाइसेस करने होते हैं, तब जाके कहीं आपको कुछ मिलता है अपनी लाइफ में। ऐसे कुछ भी नहीं है बेफिज़ूल का यहाँ पे। साथ में मैं जॉब भी करती हूँ, ऐसा नहीं मुझे प्रेशराइज़ नहीं है इस चीज़ का कि हाँ तुम जॉब करो, मैं सिर्फ अपनी खुशी के लिए करती हूँ जॉब। इन फ्यूचर जब मेरा चैनल बहुत अच्छे से ग्रो कर जाएगा, आप लोगों के प्यार और सपोर्ट की वजह से मैं भी एक अच्छी सी इन्फ्लुएंसर बन जाऊँगी, तब मैं जॉब अपनी छोड़ दूँगी, क्योंकि टीचिंग मैंने बहुत टाइम तक की हुई है, ऐसा नहीं है, मैं स्टार्टिंग से टीचिंग ही करती थी, मैंने 9 साल तक टीचिंग की है। लेकिन अब आज के टाइम पे ऐसा क्या है कि साथ में फैमिली है, शादी हो गई है, 5 साल हो गए हैं शादी को मेरे, तो बहुत कुछ चीज़ें हैं लाइफ में जो रिलेट करती रहती है लाइफ को, बहुत सारे अप्स एंड डाउन्स लाइफ में लगे रहते हैं, तो उनसे तो भागा नहीं जा सकता। लेकिन आपको सब कुछ अपने लाइफ में बैलेंस करके चलना होता है कि आप किसी भी चीज़ को छोड़ के आगे नहीं बढ़ सकते। अभी रि- कुछ टाइम पहले मेरे पापा की बहुत ज़्यादा तबीयत ख़राब थी, आप सबको पता है इस बारे में। लेकिन ठीक है, भगवान की बहुत सारी कृपा थी हम लोगों के ऊपर कि मेरे पापा बिल्कुल भी सही सलामत हैं। और इस बात के लिए मतलब हम लोग बता नहीं सकते कि वो हमारी सिचुएशन हमारे लिए क्या थी, पागलों जैसी हम लोगों की हालत हो गई थी। और उसके बाद इतना कुछ फेस करने के बाद लाइफ में जब आप कुछ अच्छा करने की कोशिश करो तो आपको वाकई में स- आपको कामयाबी मिलेगी मिलेगी।